Welcome to Pariksha Institute, it's me Purushottam Kumar. दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ Class-12th के लिए Agarwal publication unsolved set number B four का सेक्शन सी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास को। अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो हमारे channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का आपका जो क्वेश्चन नंबर 4 है, choose the correct option to answer the following expression. आपको क्या करना है, सही ऑप्शन का चुनाव करना है आंसर करने के लिए। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन हमारा क्या है। क्वेश्चन है आपका, one who is unable to pay one's डेब्ट। तो जो कर्ज का भुगतान करने में असमर्थ हो उसको हम क्या कहते हैं? इंसॉल्वेंट दिवालिया, क्रेडिटर ऋणदाता, डेप्टर ऋणी और यूजरर मतलब सूदखोर। तो आपका option number 1 is the right answer, insolvent मतलब दिवालिया। अगला है, God is the supreme power of the world. ईश्वर विश्व की सर्वोच्च शक्ति है। तो इसको हम क्या कहेंगे? सर्वशक्तिमान, ओमनीपोटेंट। उसके बाद में है ओमनीशाइंट सर्वज्ञानी, ओमनीप्रेजेंट सर्वभूत, प्रोमिनेंट प्रमुख। तो आपका option number 1 is the right answer, सर्वशक्तिमान यानी कि ओमनीपोटेंट। उसके बाद में select the right meaning of the following idiomatic phrase. तो आपको इडियोमेटिक फ्रेज का सही मीनिंग आपको यहाँ पर फाइंड करना है। इडियम से हुश मनी यानी कि मुँह भराई, इसको हम क्या कहेंगे? जिसको हम रिश्वत के नाम से फिरौती कह सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाता है रैंसम। आपका option number 1 is the right answer, फिरौती यानी कि रैंसम मतलब होता है फिरौती। मनी फ्रॉम एक्स्ट्रा सोर्सेस, अतिरिक्त स्रोतों से धन। वाइट मनी सफ़ेद धन, ओल्ड मनी पुराना पैसा यानी कि गड़ा हुआ जो भी खजाना होता है, ठीक है। उसके बाद में आपका दिया गया है अ फ्रेंच लीव, बिना सूच-, सूचित किए खिसकना, मतलब बिना किसी इन्फॉर्मेशन के ही चले जाना जिसको हम कहते हैं। तो ये हो जाएगा अनएक्सपेक्टेड लीव यानी कि अप्रत्याशित छुट्टी, बिना बताए ही गायब हो जाना। कैजुअल लीव नैमित्तिक छुट्टी, हनीमून सुहागरात और समर वेकेशन गर्मी की छुट्टी। तो आपका option number 1 is the right answer. उसके बाद में दिया गया है the synonym of the following word is. Zenith का सिनोनेम्स क्या होगा, जिसको हम कहते हैं जेनिथ का मतलब होता है शीर्ष बिंदु। तो इसका सिनोनेम्स आपको बताना है, पर्यायवाची शब्द। तो यह है आपका एम परिपूर्ण, बॉटम तल, सरफेस सतह, नेदिर पतन। तो आपका option number 1 is the right answer M. Wrathful का मतलब होता है प्रकोप, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? फ्यूरियस, आग बबूला होना। मतलब प्रकोप का मतलब होता है किसी गुस्से से, गुस्से से भरा हुआ है जिसको हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका option number 1 is the right answer furious. Delightful मतलब होता है रमणीय, और आपका ड्यूटीफुल मतलब होता है कर्तव्यपरायण, हार्मफुल मतलब होता है नुकसान पहुंचाने वाला।
अगला है a postman goes doors to doors to deliver the letters. तो यहाँ पर इसका इसमें एरर्स फाइंड करना है किस पार्ट्स में है, तो एरर्स हो जाएगा डोर्स टू डोर्स में, यानी कि डोर्स टू डोर्स नहीं होता है, डोर टू डोर होता है आपका, तो इसलिए ऑप्शन नंबर आपका one is the right answer. फिर है आपका एंटोनिम्स, यानी कि विलोम शब्द आपको बताना है। एडेसिटी मतलब होता है धृष्टता, तो एडेसिटी का यहाँ पर एंटोनिम्स आपको बताना है, विलोम शब्द यह हो जाएगा कोर्टसी। कोर्टसी का मतलब होता है सौजन्य या शिष्टाचार, तो आपका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन। ब्रेवरी मतलब वीरता, गैलेंट्री मतलब शौर्य और क्रूअल्टी मतलब क्रूरता। डिलेम्मा, डिलेम्मा मतलब होता है दुविधा, ठीक है, तो इसका हो जाएगा आपका मिसफॉर्च्यून दुर्भाग्य, एडवांटेज फायदा, लॉस नुकसान, डिसास्टर मतलब आपदा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसमें जो होगा वो आपका राइट होगा एडवांटेज। उसके बाद में है change any one of the following sentence into indirect speech. तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट नरेशन को चेंज करना है, तो वो भी देख लेते हैं। सेंटेंस दिया गया है the customer said to the accountant please give me a new cheque book as my old ones has been used. Accountant said yes I will give you now. तो इसका हो जाएगा the the customer requested accountant to give him a new chequebook as his old ones had been used. The accountant replied in affirmative that he would give him then. तो यहाँ पर आपका जो सेंटेंस दिया गया है ये था आपका रिक्वेस्टेड क्यों आया, तो यहाँ पर आपका इंपरेटिव सेंटेंस है और प्लीज़ लगा हुआ है, तो प्लीज़ को हम जब भी चेंज करते हैं तो सैड को चेंज करेंगे तो रिक्वेस्टेड लगाते हैं वहाँ पर। और बाकी सेंटेंस की जो चेंजिंग होती है वो प्रोनाउन चेंजिंग तो पहले की तरह होती है जैसे अफर्मेटिव में आप करते आ रहे हैं, ठीक है। और जब भी कोई सेंटेंस रिप्लाई के माध्यम से हो तो आपको सैड को रिप्लाई में ही चेंज करना है, और अगर सकारात्मक है तो सकारात्मक, और मना किया जा रहा है तो निगेटिव का यूज कर सकते हैं, ठीक है। फिर है what a fine idea was said the master, तो इसको आपको चेंज करना है यहाँ पर, तो इसका हो जाएगा the master exclaimed with surprise, क्योंकि एक्सक्लेमेटरी का सेंटेंस है, that it was a very fine idea. Combine any one of the following sentence as directed, तो कंबाइन करना है जैसा इन्फॉर्मेशन दी जाए उसके according. I was standing near the near the gate, a motor car suddenly came, it was driven by a young man recklessly. तो ये इसका कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है। When I was standing near a gate, a motor car suddenly came which was drive, driven by a young man recklessly. Turn to the light, sorry, turn to the right, you will see the police station. Simple sentence बनाना है। Turning to the right, you will see the police station, तो इसमें आपका पार्ट ऑन टर्निंग लगा करके आपको बना लेना है, ठीक है, प्रपोजिशन का यूज कर लेना है इसमें। Transform any one of the following sentence as directed, तो इसमें ट्रांसफॉर्म से आया है आपका पैसिव बनाना है। Where have you put my book, तो इसका हो जाएगा where have have my books been put by you. ठीक है, इस तरह से आप इसको बना सकते हैं सेंटेंस को। Milton had three daughters, he wanted to teach them French language. Simple sentence बनाना है तो इसका कैसे हो जाएगा, Milton had three daughters to teach them French language. तो इसका इन्फिनेटिव लगा करके आप बना सकते हैं सेंटेंस को। इसको correct any one of the following sentence. तो करेक्ट करना है सेंटेंस को। Burn the candles as it getting dark. तो इसका हो जाएगा burn the candles as it is getting dark, मतलब अंधेरा होने पर क्या जलाया जाए, कैंडल्स। तो ये सही है सेंटेंस, इसमें कोई मिस्टेक नहीं है। ठीक है, Sardar Bhagat Singh, Sukhdev and Rajguru were hang to death by the British government. तो इसका क्या हो जाएगा, इसमें क्या गलती है, तो ये हो जाएगा Sardar Bhagat Singh, Sukhdev and Rajguru were hanged. Hang नहीं होता, हंग नहीं होता, हैंग्ड होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी प्रपोजिशन में मिस्टेक थी, to death by the British government. A dying man cried for help. जो मरने वाला व्यक्ति होता है, मरता हुआ व्यक्ति अगर कोई डूब रहा है, कुछ भी हो रहा है, ठीक है, डूब, तो उसको वो क्या हेल्प के लिए चिल्लाता है, तो प्रेजेंट में होना चाहिए a dying dying man cries for help. तो यहाँ पर क्राइड नहीं क्राइस होगा। ठीक है, the America is the richest country in the world. तो द अमेरिका नहीं होता, अमेरिका होगा। America is the richest country in the world. Use any one of the following pair of word in your own sentence to make the different in their meaning clear. तो मीनिंग क्लियर करना है और डिफरेंट सेंटेंस बनाना है आपको। Check, C H E C K, check मतलब जांच, C H E Q U E cheque मतलब चेक जो आपको बैंक में मिलता है, और vacation V A C A T I O N अवकाश होता है, V O C A T I O N vocation मतलब होता है व्यवसाय। ठीक है, translate the following into English. तो अब आपका स्टोरी आ गया है, स्टोरी आपको बनाना है। स्टोरी है, एक बार एक नवयुवक ने सुकरात से सफलता का रहस्य पूछा। सुकरात ने उस युवक को अगली सुबह बुलाया। अगली सुबह जब युवक सुकरात से मिला तो वह उसे नदी के किनारे ले गए। वह उस युवक के साथ गहरे पानी में चले गए। उन्होंने उस युवक का सिर पकड़ कर पानी में डुबो दिया। जब युवक छटपटाने लगा और उसका शरीर नीला पड़ने लगा तो सुकरात ने उसका सिर पानी से बाहर निकाला, निकाल लिया। सुकरात ने गहरी सांस ली, सॉरी युवक ने गहरी सांस ली। वह क्रोध से आग बबूला हो गया। सुकरात ने मुस्कुराते हुए पूछा, तुम्हें पानी के अंदर किस चीज़ की सबसे अधिक इच्छा थी? युवक बोला, हवा की। सुकरात ने कहा, यही सफलता का रहस्य है। सफलता चाह के लिए वैसे ही छटपटाहट और बेचैनी चाहिए जैसे पानी के अंदर तुम्हारे में हवा के लिए थी। तो यहाँ पर इसका हो जाएगा आपका, once a young man asked Sukra Socrates the secret of success. Socrates called the young man the next morning. The next morning when the young man met Socrates, he took him to the bank of the river. He went with the young man into the into the deep water. He grabbed the young man's head and drowned him in water. When the young man started sobbing and his body turned blue, Socrates took his head out of the water. The young man took a deep breath. He was furious with anger. Socrates smiled and asked, What did you most desire under the water? Underwater? The young man said, The wind. Socrates said, This is the secret of success. The desire of success requires the same trepidation and restlessness as the air in your underwater. You underwater. Thanks for watching this video. अगर ऐसी हमारी वीडियो देखने के लिए आप बहुत ही बेचैन हैं तो आप हमारे channel को सब्सक्राइब करना और क्लास को शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट।